दिल्ली प्रदेश कांग्रेस कमेटी की अध्यक्ष शीला दीक्षित जी हमारे साथ मौजूद हैं। मैम, दिल्ली में एकाएक पिछले डेढ़ महीने के अंदर अगर कहा जाए तो लगभग साढ़े तीन सौ लोगों की मौत हुई है सर्दी की वजह से। सरकार ने इस पूरे मामले पर रिपोर्ट मांगी है। क्या लगता है कि कहाँ कमी रह गई? क्योंकि सरकार कहती है कि उन्होंने काफ़ी होम शेल्टर्स जो है वो बनाए हैं, लेकिन कमी क्या रही है जिसकी वजह से ये रहे?
देखिए, अगर जो कमी कहाँ पूछ रहे हैं आप, तो कमी नहीं होती तो ये इतनी डेथ्स कैसे होती। और ये बड़ी ताजुब की बात है कि दिल्ली ठंडी जितनी हुई अब की बार, पहले इतनी शायद नहीं हुई है। इसको देखते हुए इनको कुछ ना कुछ करना चाहिए था कि कम से कम इतने लोग मरते तो नहीं। ये तो इट्स क्रिमिनल एंड क्रूअल कि जो सरकार है यहाँ दिल्ली की, aam aadmi party की, वो इतना ना कर सकी कि अपने लोगों को बचा सके। कुछ भी लगा देती, करना तो चाहिए था। मैंने तो कहीं कुछ होते देखा नहीं। हमारे यहाँ निज़ामुद्दीन के बाहर ही लोग अपने सो रहे पटरियों पर, और पटरी पर सोते हैं तो ऊपर कुछ कपड़ा लगा देते जो पर्याप्त नहीं होता है। तो यहाँ पर भी हो सकता है डेथ्स हुई हो।
हम्म, मैम, जब आपकी सरकार थी पंद्रह साल, उस दौरान भी अगर कहा जाए तो नाइट शेल्टर्स जो है वो बनाए जाते थे, एक प्लानिंग होती थी पूरी तरीके से। क्या लगता है कि सरकार प्लानिंग नहीं कर पाई इस पूरे चीज़ को लेकर के सही तरीके से?
नहीं, प्लानिंग तो क्या, उन्होंने इस पर नज़र ही नहीं लगाई है। बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो aam aadmi party ने जिस पे सोचा ही नहीं है, एंटिसिपेट नहीं किया है। रिजल्ट ये हो रहा है कि दिल्ली सफ़र कर रही है आज।
हम्म, मैम, क्या लगता है जिम्मेदारी किसकी है, सरकार की है या प्रशासन की भी है? क्योंकि जिम्मेदारी दिल्ली सरकार ने तो रिपोर्ट मांग ली है इस पूरे में।
प्रशासन किसका होता है? सरकार का होता है ना, तो दोनों की जिम्मेदारी है। और जो डिसीजन लेना पड़ता है वो तो कैबिनेट को या पॉलिटिकल लीडर्स को लेना पड़ता है ना, जो हैं वहाँ पर मंत्री हैं, संतरी हैं, जो भी कुछ है।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बातचीत करने के लिए। ये थी दिल्ली की पूर्व मुख्यमंत्री शीला दीक्षित। इनका साफ तौर पर यह कहना है कि जिम्मेदारी दिल्ली सरकार की और प्रशासन दोनों की है जिस तरीके से ये मौत हुई है।